दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो TRS clips हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। मैं एक्चुअली रिस्ट्रिक्शंस की बातें कर रहा हूँ। लाइक लड़कियों को बचपन से कहा जाता है, in a way sort of slut shame किया जाता है।
Yeah.
ये I don't think Bharat की असलियत है, ये समाज की असलियत है, human society की असलियत है। Boys and girls are raised differently.
Definitely, और ये इसलिए भी है कि लड़कियों को प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि ऑफ कोर्स बाहर का डर है कि कोई आदमी कुछ करना दे। But isn't it so weird कि, अ, जो most of the rape cases हैं जिनसे आप प्रोटेक्ट करना चाह रहे हो, लड़कियों की इज्जत बचाना चाह रहे हो, वो एक्चुअली ना आपके आसपास के लोग ही करते हैं, रिलेटिव्स और समथिंग। और जब कोई उठ के ये बोल देती है लड़की की, you know, अपने मम्मी, मैंने बहुत केसेस देखे हैं कि बताती है अपने पेरेंट्स को कि किसी रिश्तेदार ने किया, तो पेरेंट्स ही बोलते हैं कि नहीं चुप रहो, किसी को बताना नहीं है ये बात, क्योंकि श-, शर्मिंदगी की बात है, लड़की की इज्जत खराब हो जाएगी।
क्यों?
सो फिर काहे की इज्जत, और अपनी इज्जत तुम किसी लड़की की पुसी वजाइना में क्यों डाल रहे हो भाई? वहां पर रखनी क्यों है इज्जत? बूब्स और वजाइना में लड़की की इज्जत क्यों रखनी है? I don't understand. पूरे खानदान की इज्जत मेरे थर्टी टू बी पे क्यों है?
I am sure आपने इस सवाल के बारे में सोचा है, तो जो भी सोचा है वो बताइए।
बहुत सोचा है अभी यार, शायद I, I don't know, it's just easier to control girls. लड़कियों को कंट्रोल करना ईजी है। जब भी आपको, अ, पार चाहिए, ये सब मतलब किसी society को भी पार चाहिए, you, you control the weaker section.
Okay
So एक, एक आदमी को पहले, हाँ पहले बहुत जनरेशन तक एक आदमी को अच्छा लगता था, you know, कि उनकी औरतें उनके कंट्रोल में हैं, उनकी बच्चियां उनके कंट्रोल में हैं, हमारी, हमारी इजाज़त के बिना तो ये घर से कदम भी नहीं बाहर रखते हैं, you know, ये सब चीज़ें बोलने में भी अच्छी लगती थी लोगों को।
ओके ओके, इस podcast के थ्रू मैंने हिस्ट्री बहुत ज़्यादा स्टडी करी है, आर्कियोलॉजी से बात करके, रिसर्चर से बात करके, ठीक है।
सो
और मुझे ये पता चला है कि अगर आप जेन्युइनली human हिस्ट्री को स्टडी करें तो अलग-अलग फेजेस होते हैं।
yeah.
कुछ फेजेस में मोस्टली पेट्रियार्कल सोसाइटीज़ होती है जहां मेल्स के पास सारा power होता है, और कुछ फेजेस में मेट्रियार्कल सोसाइटीज़ होती है जहां औरतों के पास power होता है।
हाँ मतलब, yeah, I, I also read that book Sapiens.
हाँ, correct.
Yeah, it's, it's a good book. वही society, society की बात है, बट अभी बहुत टाइम से हमने तो वैसी society देखी नहीं जहाँ पे मेट्रियार्कल power ज़्यादा था।
हम्म, human स्टोरी के इस फेज में it's mostly patriarchal.
Yep.
मतलब मेट्रियार्कल society शायद सिर्फ केरला में है, नॉर्थ ईस्ट में है, और दुनिया अफ्रीका के कुछ हिस्सों में है, और अमेज़न के कुछ हिस्सों में, शायद साउथ ईस्ट एशिया के कुछ हिस्सों में है, जहां women have power and women control how society works, ठीक है। पर mostly we live in a patriarchal society, 99% of the world is.
Yeah, 99%.
तो आप उस पर्सपेक्टिव से कह रहे हो।
Yeah, definitely वही पर्सपेक्टिव है।
Okay, I tell you what, as a guy इस कॉन्सेप्ट को समझना भी बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि as a guy throughout your life from the time your memories are built, आप सिर्फ अपने नज़रिए से दुनिया को देखते हो। I feel until you date someone who you really love who explains things to you, जब आप जेन्युइनली उस चीज़ को समझने की कोशिश करते हो, जब आपको जेन्युइनली ये पता चलता है कि आ, आपका पर्सपेक्टिव शायद एक मेल पर्सपेक्टिव है। कभी कभी कुछ केसेस में लाइक I feel कि मुझे मेरी बहन की वजह से पता चला। अगर आपकी एक बड़ी बहन होती है शायद वो टू सम डिग्री आपको समझा सकती है, but you need a girlfriend you love a lot और you need to have a daughter, फिर आप फेमिनिन पर्सपेक्टिव को असल में समझते हैं। Would you agree?
हाँ, I would agree कि you would listen more to your girlfriend, you know, क्योंकि आप जब अपने घर पे देखते हो आप बहुत यूज टू हो जाते हो, आपको लगता है शायद ये सही है। सो जब कोई एक और पर्सपेक्टिव आता है तो मे बी या।
Okay.
और एक लड़की के लिए भी ये सब चीज़ें समझना बहुत डिफिकल्ट है। हमने ये वाला पार्ट भी देख लिया, पर बहुत जल्दी स्विच भी हो गया यहाँ से यहाँ तक, you know, freedom भी अचानक से ही मिल गई है लड़कियों को। बहुत ज़्यादा मूवमेंट भी हमने देखा है पिछले दस सालों में।
हम्म दुनिया भर की feminist movement, and I don't agree with all of it, ठीक है, I don't agree with all of it.
या you shouldn't, हर चीज़ से तो एग्री किसी को नहीं करना चाहिए।
हाँ, I agree with aspects of it. I feel okay, और ये भी एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से कह रहा हूँ। एक अफ्रीकनिस्ट और बहुत हाईली क्वालिफाइड आर्कियोलॉजिस्ट आए थे शो पर, डॉक्टर प्रभाकर, उन्होंने कहा कि तीन हजार साल के अंदर सब कुछ डिस्ट्रॉय हो जाता है, प्लास्टिक भी डिस्ट्रॉय हो जाता है, but the only thing that survives is stone, ठीक है। तो जो ह्यूमंस के पास जनरेशंस थे, the only thing that survives from their age is stone. और स्टोन में उन्होंने मैसेजेस लिखे थे फ्यूचर जनरेशंस के लिए, और मेन मैसेज ये थी कि मेल और फीमेल power को बैलेंस करना चाहिए society में, क्योंकि शायद बहुत सारे ऐसे हिस्टोरिकल स्टोरीज है which are lost, we don't know what's happened, पर ये मेल और फीमेल power का इम्बैलेंस बहुत बार हुआ है। We are just living in a phase of imbalance again, और वो याद दिला रहे हैं कि ओके बैलेंस इट आउट, ठीक है। पर जब लोगों को पता चलता है कि there is a need to balance it out, society reacts very aggressively. तो जो अभी वाली फेमिनिस्ट मूवमेंट हम देख रहे हैं वो एक रिएक्शन ओरिएंटेड मूवमेंट है। I feel कि ओवर टाइम ये मूवमेंट बैलेंस हो जाएगी, मतलब दोनों साइड से।
होगी इवन, या I feel even आजकल के लड़के भी काफ़ी समझदार हो चुके हैं और काफ़ी, if I can use the word feminist maybe, या there kind of
I would say empathetic, मतलब दूसरों,
empathetic and understanding also, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग.
अगर आपने फेमिनिस्ट वर्ड यूज कर लिया ना, there is lots of guys will just switch off from the conversation.
For me feminism doesn't have to be like कि हर चीज़ में मैं हल्ला बोल दूँ कि अरे you know, अभी एक वीडियो था जहाँ रणबीर कपूर ने आलिया भट्ट को मजाक उड़ा दिया था कि लुक्स लाइक कि और भी फैल गया है।
बहुत फेमिनिस्ट यू नो वो हो गई थी कि कैसे उसने बोल दिया, फैल गए फैल गए। बट I feel वो मियाँ बीवी के आपस में बात है यार। कई बार तो हम भी ऐसी अपने भाई बहनों को या आ, मैं भी अपनी बहनों को ऐसे मोटी मोटी बोल देती हूँ। I am not body shaming them at all, it's just मैं बात ही वैसे करती हूँ यार। मतलब भाई बहनों में चलता है, मियाँ बीवी में चलता है। सो, इसका इतना हल्ला बोलने की ज़रूरत नहीं है।
ये जो सोसाइटल बैलेंस की बातें कर रहे हैं ना, वो ऐसे कॉन्वर्सेशंस के थ्रू ज़्यादा बैलेंस हो जाती है। तो let's talk a little bit more about this. जो आप कह रहे हो अबाउट power, अबाउट फेमिनिज्म, इसके बारे में और हम समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि I feel कि जिन रीजंस की वजह से लोग आपको जानते हैं एंड जिन रीजंस की वजह से लोग आपको क्रिटिसाइज करते हैं, it's in the same domain. लड़कियां आपको रिस्पेक्ट करती है क्योंकि they think you are celebrating feminism, और बहुत सारे लड़के आपको हेट करते हैं क्योंकि शायद you are challenging patriarchy effectively. आप और कुछ कहना चाहोगे?
आई मीन लड़कों का तो मुझे लगता है कोई हक ही नहीं बनता है बोलने का। आपने वो नहीं सहा है जो मैंने सहा है, you have not seen what I have seen, and if I feel comfortable, मतलब मुझे अच्छा लग रहा है अपनी बॉडी को इस तरह से प्रेजेंट करने में, आप अपनी आर्ट को इस तरह से प्रेजेंट करने में, then why you getting so offended? मुझे समझ ही नहीं आता है, मतलब तुम्हें क्या मतलब है। And then they give this example कि हम भी ऐसे अपनी <laughs> निकाल के चलें तो like there is a difference, there is a lot of difference. और एक तो सेक्सुअलाइज भी आप ही ने किया है फीमेल बॉडी को, दिक्कत भी आप ही को हो रही है। I have notice कि जब आइटम सॉन्ग्स में, फिल्मों में आइटम नंबर्स होते हैं, ऐसे ऐसे लिरिक्स होते हैं, ऐसे ऐसे डांस होते हैं, तो भी तो भी कोई ना डायरेक्टर प्रोड्यूसर को ब्लेम नहीं करता है कि ये क्या करवा दिया लड़की से, अरे इसने, लड़की को ही तब भी बोलते हैं कि देखो इसने क्या पहना है, अरे कैसे डांस कर रही है, अरे वो तो बस फॉलो कर रही है ना जो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर या जो भी करवा रहा है उससे। No one blames the director और producer, it's always the girl, always. So if they can capitalize on her sexualization, एक लड़की अपनी सेक्सुअलाइजेशन पे कैपिटलाइज क्यों नहीं कर सकती है? मैं बस वही कैपिटलाइज कर रही हूँ।
ओके, आप कह रहे हो कि society जनरली लड़कियों को बहुत ज़्यादा सेक्सुअलाइज करती है।
या female body is more sexualized.
ओके, और या I can't disagree. Honestly फिल्मों में भी जितने भी एक्टर्स हैं, जितने भी मॉडल्स हैं, हर किसी को सेक्सुअलाइज किया जाता है और ये हमारी society की असलियत है। तो आप कह रहे हो कि अगर ये असलियत है, आपके खुद के दिमाग ने एक डिसीजन ली है, आपकी खुद की बॉडी है, जो आप पहन रहे हो वो आपके खुद के डिसीजंस है, लोगों को जज नहीं करना चाहिए।
नहीं, जज करो, I am not stopping you to जज मी, I am, मैं कौन होती हूँ? It's just that I want to make money off that judgement.
<laughs> बहुत ज्यादा ऑनेस्ट हो।
That's the point.
Okay,
मतलब I am just, as, as I said, I am exploiting my own capitalization और sexualization
for the sake of money and fame.
for the sake of money. Yes. Fame. Yes, of course, why not? But I don't feel कि what I do is the only reason I get, like skin show basically is the only reason I get fame.
Exactly.
अगर स्किन शो ही है तो फिर now you know my secret.
मैं, मैं एक पॉडकास्टर का पर्सपेक्टिव देना चाहूँगा। जितने भी लड़कों से मैंने कहा कि Uorfi Javed is going to be on the show, they sexualized it a bit. और जितनी भी लड़कियों से कहा, they said different things about you. Some, someone said कि oh, she's representing Indian fashion at an international level.
Really?
Someone said कि उनके designs अच्छे हैं, she's actually a fashion designer. Someone else said कि मुझे उनके opinions अच्छे लगते हैं. Someone else, uh, highlighted some religious aspect but in a positive way. So again, I feel कि आपकी लाइफ एक केस स्टडी है for this phase of, uh, anthropology और सोसाइटल हिस्ट्री, क्योंकि आप पेट्रियार्की को चैलेंज कर रहे हो। मैं बस समझने की कोशिश कर रहा हूँ।
मैं तो किसी को चैलेंज ही नहीं कर रही हूँ। मुझे पैसे बनाने थे, मैं अपना पैसे बना रही हूँ।
ओके, आपको पैसे, पैसे
अब तुम्हें वो चैलेंज लग रहा है तो तुम्हारी गलती है भाई।
ओके।
हर चीज़ अपने मैनलीहुड पे मत लो, हर चीज़ यू नो कि ये लड़की कर कैसे रही है, इसको ये परमिशन कैसे मिल गई, यू नो, तो गाइस फील उनकी ईगो हर्ट हो जाती है कि how is she doing it, इसको परमिशन की जरूरत क्यों नहीं पड़ रही है किसी से, इसको डर नहीं है क्या, इसके घर पे माँ बाप नहीं है क्या?
हम्म।
हर चीज़ माँ बाप के सामने थोड़ी की जाती है।
ये वीडियो से आपने कुछ सीखा ना, बाकी के वीडियोस भी देखिए, बहुत तगड़े वीडियोस होते हैं TRS Clips Hindi पर। आपको बस चैनल को एक्सप्लोर करना है, ये वाली प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपके लिए बनाई है दोस्त।